नमस्कार मैं हूँ पायल रहादगी और आज मैं आपके साथ बात करने वाली हूँ about the present CRPF attack जो आर्मी जवान्स पे हुआ है obviously 18 आर्मी जवान्स की death हो चुकी है and lots of people have been injured and इसके लिए मैं directly blame कर रही हूँ Pakistan obviously because Pakistan के कोई Islamic terrorist organization जशने मोहमद ने ये attack का blame लिया है साथ साथ में Congress को भी blame करती हूँ क्यूं क्यूंकि Congress ने नसीरुदीन शा को hire किया था जब ये isolated बुलंद शेर काओ incident हुआ था और तब लोगों ने जो obviously BJP को support करते थे या नसीरुदीन शा के नौतंकी को पहचान लिया था कहा था कि ये एक isolated violence का incident है इसको आप डर के situation से compare नहीं कर सकते इसको आप कोई terrorist attack से compare नहीं कर सकते जो 1993 में Mumbai blast में हुआ था या 2611 Mumbai attacks में हुआ था because Congress जान बूज के एक panic situation create करना चाहता था तो Congress ने उस time पे उनके वो tweet पे पाकिस्तान के Prime Minister Imran Khan ने जवाब दिया था और कहा था कि वो PM Modi को बताएंगे कि minority को कैसे treat करना चाहिए क्योंकि obviously Naseeruddin Shai Indian Muslim है और अपने आपको minority से कहते है जबकि ये minority की चलती है कल राजय सभा में ना triple तलाख बिल पास हुआ ना citizen amendment बिल पास हुआ और पाकिस्तान के Prime Minister जो country एक Islamic country है और जिस country में minority 1% से भी कम है उस country का Prime Minister ने tweet उस tweet को support किया था जो Congress promote कर रहा था about Naseeruddin Shah and his Nautang की वाला डर अब वो ही पाकिस्तान की terrorist organization ने हमारे इंडिया के 18 army जवांस की हत्या करी है by a bomb blast and Congress के leaders उसके ओपर भी politics कर रहे है वो ये नहीं बोल सकते कि हम सब को मिलके जो भी present ruling government के पास rights है ethically, unethically पाकिस्तान के ओपर attack करना चाहिए और 18 army जवांस की death का बदला लेना चाहिए वो इस death में भी politics कर रहे है प्रूफ करता है कि ये deaths के पीछे Congress का हाथ है क्योंकि Congress जान बूज के प्रूफ करना चाहता था कि Modi सरकार में terrorist attack हुआ so they have collaborated with Pakistan behind the death of these 18 army जवांस I can say it point blank on their faces क्योंकि रंदीब सुझेरवाल कोई उनके politician है Congress के उन्होंने statement करी है कि ये 18th terror attack है under Modi government when will Prime Minister Modi reply देखिए आपको politics करनी है अच्छी बात है आपको power में आना है अच्छी बात है आप लोग एक दूसरे के साथ लड़ते जगडते रहिए in the मैदान but as an Indian citizen मैं आपको कह रही हूँ आपको क्या right है Indian army soldiers की जिंदगी के साथ खेलने का तो मैं कहती हूँ Congress जान बूच के प्रूफ करना चाहती थी कि Modi सरकार के अंदर terrorist attacks हुए है इसलिए उन्हों ने strategize किया है ये attack जो फुलवाना में हुआ है साथ साथ में उनके कोई अदूसरी politician है शुशील कुमार शिंडे जो एक टाइम पर इंडिया के home minister बने थे उन्हों ने कहा है कि because BJP ने surgical strikes के उपर बात करी है ये उसका बतला है How can you guys be so cheap? You are worse than I think any human being on this planet आप लोग इस टाइम पर do not talk about attacking Pakistan but you talk about attacking this prime minister who has to take an action right now against these terrorists because 2019 की elections में आपके पास मौका है आप जीती है अपने बल से अपने नसीब से but इस टाइम पर जब 80 आर्मी जवान्स की देथ हो गई है आप इतनी घटिया speeches देते हैं आपको इस देश का politician किस ने बनाया? क्यूं बनाया? कोई भी party से आप लोग कैसे बन गए? इसके इलावा obviously हमारे देश की secularist और fake जो journalist है बर्खा आंटी जैसी वो जशने मोहमद में से मोहमद शब निकाल देती है क्योंकि शायद उनके लिए जशने भी saffron terror होगा ये attack भी शायद RSS ने किया होगा बर्खा आंटी के साथ साथ वो दूसरी स्वरा आंटी उनको भी saffron terror दिखता है हर जगा तो शायद मेरे हिसाब से ये 18 आर्मी जवान की तो जैत हुई न वो भी शायद RSS ने कराई होगी ये लोग इतने third class इंसान है seriously there is a level to your politics आप लोग इतनी dirty politics करते हो मुझे नहीं पता था कि politicians are such third rate human beings forget your profession but as human beings you guys are beyond cheapness इसके इलावा और मैं कुछ नहीं कहना चाहती कोई Omar Abdullah है वो भी obviously Kashmir के एक टाइम के Chief Minister रह चुके है उन्होंने भी obviously ये Jashne Mohamed Terrorist Organization की सफाई में कुछ tweet किया है जैसे वो Jashne Mohamed Terrorist Organization का जो head होगा वो शयद Omar Abdullah जी के friend होगे और उन्होंने verbally उनको बोला होगा कि भाया हम इसकी वज़ा से ये suicide bump करने है मतलब इस guys are anti-Indians they are anti-nationals the present Prime Minister of India Narendra Modi ji I request you to take decisive and aggressive action against these Pakistani terrorists and Pakistan as a terrorist country and all these nakli feminist, journalist, secularist I dare you go and stay on the border and then talk rubbish that you talk because you guys are worse than those illiterate terrorists जिनको brainwash करके भेजा जाता है हमारे border पे आप लोग उनसे भी जादा घटिया इंसान है Namaskar